गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आप सबका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं paneer ki sabzi, सिंपल सी पनीर। ये दूध हमने दो किलो लिया था, इसको हमने घर पे ही फाड़ा है, इसको ये देख लीजिए। अब इसको हम दो तीन बार वॉश कर लेंगे कि जो इसमें हमने नींबू डाला था तो वो खट्टापन चला जाए। ये देखिए हमारा पनीर बन के तैयार हो गया। इसमें टाइम थोड़ा लगता है, बट हमने कट करके ये दिखा दिया है आपको। इसको हम फ्रिज में रख देंगे थोड़ी देर के लिए। इसे बनाने के लिए हमने लहसुन लिया, प्याज लिया, अदरक, मिर्च और तीन टमाटर, दो प्याज लिए थे बड़े साइज़ के। अब इसको हम रफली ऐसे ही बड़े साइज़ में काट लेंगे टमाटर को। ये देखिए हमारा टमाटर कट चुका। अब हम गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे, उसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा। तब हम इसमें अदरक डालेंगे, लहसुन डालेंगे। कुछ सेकंड बाद हम प्याज भी डाल देंगे, प्याज मिर्च साथ में ही। ये देखिए हमने प्याज मिर्च भी डाल दिया। अब इसको हल्का सा फ्राई होने देंगे, बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। हमने इसमें टमाटर डाल दिया। अब इसको थोड़ी देर ऐसे ही पकने देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। बस हल्का सा सॉफ्ट करना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है इसको। ये देखिए हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। बस इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में। इसको हम ठंडा होने देंगे, तब इसको हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे। तब तक वो ठंडा हो रहा है, तब तक हम ये पनीर को फ्राई कर लेते हैं।
ये देखिए, हमने कढ़ाई रख दी। अब इस तेल भी डाल दिया इसमें। अब ये गरम हो चुका है। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे पनीर को। ये देखिए हमारा फ्राई हो चुका है पनीर। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसको हम टमाटर वाला जो हमने मसाला तैयार करके रखा था वो ठंडा हो चुका। अब इसको हम मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे मिक्सी में। कढ़ाई में हमने दो तेज पत्ते डाले हैं, थोड़ा सा जीरा डाला है, थोड़ा सी हींग डाला हमने। इसको भुजने के बाद हम वो जो मिक्सी में हमने टमाटर, लहसुन, प्याज पीसा था वो डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी मटर ऐड कर देंगे। आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी डाल सकते हैं मटर। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर आधी चम्मच, आधा चम्मच से कम लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें कोई भी मसाला हम ऐड नहीं किए हैं। आप चाहें तो पनीर मसाला डाल लीजिए। अब इसको हम पाँच मिनट तक पकने देंगे, जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे चारों तरफ़ से। अब इसमें हम नमक भी डाल देंगे। अब पकने देंगे, नमक अपने हिसाब से डालिएगा। ये देखिए हमारा पक चुका है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। हमको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना हम पानी डाल देंगे।
ये देखिए हमारा दस मिनट बाद हम इसमें उबाल आने लगा, उबाल आ चुका था, तब हम इसमें पनीर डालेंगे। अब इसको हम दस मिनट तक पकने देंगे। ये देखिए हमारा दस मिनट हो चुका है। अब हम इसमें धनिया डाल देंगे, गैस को बंद कर देंगे। अब इसमें हम ग्रेट करके थोड़ा सा पनीर भी डाल देंगे सजाने के लिए। बस हमारा पनीर बनके तैयार। ये देखिए पनीर, चावल, रोटी, सलाद।